आज हम बनाने जा रहे हैं पिस्ता आइस क्रेम वो भी हमारे स्टाइल में तो चलें कैसे बनाएंगे करेंगे स्टार्ट करते हैं कि यहां लिया है मैंने 2 कप हेवी विपिंग क्रीम जिसे मैंने बरफ के ओपर रख लिया है प्याले को और क्यूंकि टेंपरेचर यहां जादा है बहुत गर्मी है तो विपिंग क्रीम का रिजर्ट अच्छा नहीं आता इसलिए हमने प्याला भी चिल लिया है क्रीम भी चिल है और नीचे बरफ भी रख लिया है अब हम इसे करेंगे बीट तो चलें शुरू करते हैं पहले लोग स्पीड पर करेंगे आइस्ता आइस्ता स्पीड बढ़ाएंगे क्रीम को विप करते हुए यह देखें अब यह विप होना शुरू हो गई है यह देखें अब यह विप हो रही है इस तरह से होनी चाहिए थोड़ा साम एक दो मिनिट और करेंगे क्रीम विप हो गई है अब हम इसमें शामिल करेंगे थ्री फोड कप कंडेंस मिल्क सारा काम हम बोल को बरफ के प्याले में रखके ही करेंगे जैसे के हम पहले बता चुके हैं आपको के टेंपरिचर जादा है गर्मी है हीटी मौसम है तो क्रीम बहुत जल्दी फिर मेल्ट होना शुरू हो जाती है पिस्ता इस्क्रीम बनाएंगे तो यहां डालेंगे फ्यू ड्रॉप्स ग्रीन कलर के अब हम इसमें शामिल करेंगे पिस्ता एसंस एक से दो ड्रॉप जाद नहीं और यहां कुछ कतर के रखें हमने पिस्टैशो वो डाल देंगे और इसे करेंगे अच्छी से मिक्स मिक्सिंग सारी जो भी हम करेंगे वो बोल को बरफ के प्याले पे रखे करेंगे यह देखें कितना अच्छा सा पिस्ता कलर आया है अब हम इसे डालेंगे उस ट्रेल में जिसमें हमने इसे फ्रीज करना है चलें इसको यहां पोर कर लेंगे सारी अच्छे से डाल देंगे इस पे स्प्रिंकल करेंगे कुछ पिस्ते जो हमने यहां रखे थे सिरैन रैप लिया है हमने क्रिस्टिलाइडिशन को अवाइड करने के लिए वो हम इसके उपर अच्छे से लगा देंगे अब इसे हम रख देंगे ओवर नाइट या पारा घंटे के लिए टेंप्रेचर पर डिपेंड करता है अगर आपका टेंप्रेचर तक्रीबन अच्छा है ठंडा है मौसम तो यह आठ घंटे में भी जम जाएगी और अगर आपका टेंप्रेचर गरम है तो कम से कम इसे बारा से चौदा पंदा घंटे के लिए डी फ्रीजर में जरूर रखिए बेहतर रिजल के लिए तो चले मिलते हैं आप से बारा से चौदा घंटे के बाद देखें आइस क्रीम को हमने डी फ्रीजर में रखे हुए तक्रीबन चौदा घंटे हो गए थे अब हमने निकाल लिया है चले चेक करते हैं सर्विंग बॉल्स में निकाल लेंगे मज़िदार पिस्ता ऐस्क्रीम हमारे स्टाइल में तयार है हमारे तरीकी से बनाईए इंजॉई कीजे घर्मियों में फैमली के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और वीडियो को शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें एक नए आने वाली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजे फिर मिलेंगे अलाहाफिस